Sumitra and welcome to TET Manthan. तो आज का जो डिस्कशन है हमारा, ये EVS की जो नोट्स की आपकी सीरीज़ चल रही है CTET के लिए, तो उसका ये हमारा डिस्कशन नंबर इलेवन रहने वाला है। टेन पार्ट्स हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, जिसमें कि हमने फोर्थ क्लास की NCERT कंप्लीट कर ली है और फिफ्थ के भी कुछ ट्वेल्व चैप्टर्स को हम लोग कर चुके हैं। आज ये चैप्टर नंबर थर्टीन रहेगा आपका, और इसमें ये काफ़ी आपका इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि इससे बहुत बार क्वेश्चंस पूछा गया है। क्यों है? क्योंकि आपकी EVS की एक थीम है शेल्टर जो है, तो उसमें क्या है बेसिकली सबके शेल्टर्स के बारे में बात की की जाती है कि भाई कहाँ के घर किस तरीके के होते हैं। तो इस चैप्टर में क्या आपके लेह लद्दाख के, जम्मू कश्मीर के, श्रीनगर के घरों के बारे में बात की गई है, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट डिस्कशन रहने वाला है। अगर आप लोगों ने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इसको ज़रूर शेयर कीजिए ताकि सबको इसका बेनिफिट मिल सके। स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स फिर। तो ये चैप्टर जो है ये क्या है, Gaurav Jani is a director and cinematographer. Basically क्या है, जो गौरव जानी है एक डायरेक्टर है, सिनेमेटोग्राफर है, national award winning film maker है। ये डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स बनाते हैं, मतलब अलग अलग जगहों पर जाते हैं ये अपनी बाइक पर, और वहाँ पर क्या है लोग किस तरीके से रहते हैं, किस तरीके से वो लोग जो उनके शेल्टर्स हैं, क्या खासियत है वहाँ के घरों में, उस तरीके की फिल्म्स बनाते हैं। तो उन्हीं से, उन्हीं का जो डॉक्यूमेंट्री फिल्म से ये यहाँ पर NCERT में ये चैप्टर बनाया गया है, ठीक है। तो इसमें क्या है, he and loner left Mumbai passing through small villages and towns of Maharashtra, Gujarat, Rajasthan to reach Delhi. इसमें चैप्टर में एक इंपॉर्टेंट बात है ये कि मुंबई से लेकर के अगर आपको दिल्ली तक जाना है तो आपको महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान स्टेट्स को जो है क्रॉस करना होगा, बीच में आएंगे। तो अगर आपको ये तीन ग्रुप मिलते हैं स्टेट्स का, अगर ये तीन स्टेट्स का आपको ग्रुप मिलता है महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, तो ये आपका आंसर होगा मुंबई टू दिल्ली की जर्नी में जो बीच में आते हैं, ठीक है। The distance between Mumbai and Delhi is fourteen hundred kilometre. कितना होता है मुंबई और दिल्ली का डिस्टेंस आपका? फोर्टीन हंड्रेड किलोमीटर रहेगा, चौदह सौ kilometre. Manali is in Himachal Pradesh. Manali कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। People use nylon nylon tents on hilly area. जो पहाड़ी एरिया में लोग जो है टेंट यूज़ करते हैं वो क्या होते हैं? नायलॉन टेंट्स वो यूज़ करते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं लेह लद्दाख। अब लद्दाख क्या है आपका? एक कोल्ड डेजर्ट है, is called cold desert, यानी कि ठंडा रेगिस्तान कहेंगे हम लद्दाख को। ये आपका लास्ट टाइम हिस्ट्री में आया था क्वेश्चन, जो आपका दिसंबर में सीटेट हुआ है, उसमें कहा गया था कि लद्दाख को कोल्ड डेजर्ट किसको कहते हैं, तो लद्दाख था, ठीक है। Ladakh gets very little rainfall, बहुत ही कम यहाँ पर बारिश होती है। It is high dry and flat place, मतलब कि ऊंचा है, सूखा है बिल्कुल और ठंडा है बिल्कुल, ठीक है।
Here there are high snow capped mountains and cold and flat grounds because of dryness, no plants and trees grow in Ladakh. क्या है यहाँ पर बहुत ही हाई स्नो कैप्ड माउंटेन यानी कि ऊंचे ऊंचे बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ मिलेंगे आपको। कोल्ड एंड फ्लैट ग्राउंड्स मतलब कि ठंडे एकदम ग्राउंड्स है यहाँ पर, समतल आ, मैदान है ठंडे। और इस ड्राइनेस की वजह से यहाँ पे क्या होता है, पेड़ पौधे जो है वो ग्रो नहीं कर पाते हैं। During summer season people dries क्या करते हैं यहाँ पर, red chilli, orange pumpkin and golden yellow corn, जो ये तीन चीज़ें आपको लद्दाख में देखने के लिए मिलेंगी। और ये लोग क्या करते हैं, इनको समर सीजन में सुखा लेते हैं ताकि due winter due to unavailability of fresh fruit and fresh fruit and vegetables during winter season. अगर इनको विंटर सीजन में जब इनकी अनअवेलेबिलिटी रहती है, अवेलेबल नहीं हो पाते हैं, तो ये इनको यूज़ कर सकें। लद्दाख में अगर आपको सुनने मिले कि जूले जूले, तो इसका मतलब वहाँ के लोग आपको क्या कह रहे हैं, वेलकम वेलकम. तो जूले जूले का मीनिंग क्या होगा, वेलकम वेलकम रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट है हाउसेज ऑफ लद्दाख। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आया हुआ क्वेश्चन है इसमें से। Houses are of two floors, दो फ्लोर के हाउसेज रहेंगे आपके, first floor second floor. The houses are made of stones which are kept one over the other. पत्थर के घर बनाते हैं ये लोग, एक के ऊपर एक पत्थर रख करके। ठीक है, the houses are coated with thick layer of mud and lime. अब जो हाउसेज के ऊपर कोट किया जाता है, जो पुताई की जाती है, वो आपकी मड यानी कीचड़ कह लीजिए आप इसको, मिट्टी कह लीजिए, और लाइम यानी चूना, तो मिट्टी और चूने की पुताई की जाती है। Ground floor is for animals and for storing necessary things and people live on the first floor. जो ग्राउंड फ्लोर होता है इनका, उस किस लिए यूज़ किया जाता है, एनिमल्स को रखने के लिए, जो इनके जानवर होते हैं उसको रखने के लिए। और जो आपका फर्स्ट फ्लोर होता है वहाँ पे क्या करते हैं, ये खुद रहते हैं, लोग रहते हैं। Ground floor do not have windows. जो ग्राउंड फ्लोर होता है इनका, उस पर आपको कोई भी खिड़की देखने के लिए नहीं मिलेगी लद्दाख के घरों में। Thick tree trunk were use to make roof strong. जो इनकी घर की छतें होती है वो क्या करते हैं, मोटे मतलब जो पेड़ के तने से बनाई जाती हैं, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। Intense cold people can shift to the ground floor. जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो लोग क्या करते हैं, ग्राउंड फ्लोर पे मूव कर जाते हैं ये लोग। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, roof is the most important part of their houses. जो छतें होती हैं इनके घरों की वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? Vegetables and fruits are kept for drying on the roof of the houses. क्योंकि जो ये सब्जियां और जो फ्रूट्स होते हैं जो ये सुखाते हैं वो अपने घर की छतों पर सुखाते हैं। ठीक है, the thick walls, a wooden roo wooden floor and a wooden ceiling protect the people of Ladakh from the cold. जो इनकी थिक वॉल्स होती हैं, जो मोटी दीवारें होती हैं, और वुडन फ्लोर यानी कि लकड़ी का आपको क्या मिलेगा, फर्श मिलेगा लद्दाख में। लकड़ी की सीलिंग यानी कि छतें भी क्या होंगी, लकड़ी से बनी हुई होती हैं। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ पर क्या होती है, ठंड होती है, तो ये उन्हें प्रोटेक्ट करती है ठंड से। तो ये आप हाउसेस देख सकते हैं लद्दाख के।
ये आपका ग्राउंड फ्लोर रहेगा जहाँ पे एनिमल्स रहते हैं, यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर पे यहाँ पे लोग रहते हैं और ये यहाँ पर इस तरीके से छतें रहेंगी जो कि इनके काम आती है बहुत आपकी वेजिटेबल्स वगैरह सुखाने के लिए। अब क्या है यहाँ पर चंगथांग एक जनजात, चंगथांग एक जगह की बात की गई है यहाँ पर। Narrow rocky mountain road at many places there were no roads, यानी कि बहुत ही नैरो आपके पहाड़ी रास्ते हैं और कहीं कहीं पर तो रोड्स आपको मिलेंगे भी नहीं, इतने पहाड़ हैं। This place at is at a height of almost five thousand metre, यानी कि पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पर है ये जो चंगथांग जगह है। It is so high that is it is difficult to breathe normally, people had a headache and felt weak. तो यहाँ पर इतनी ज़्यादा हाई जगह पर जो है लोगों को सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है और उनको क्या है एक जो, जो चक्कर सा आता है ना, जैसे आप लोग हिली एरिया में जाते हैं ऐसे ऊपर चढ़ते हैं तो, तो उनको हेडेक और वीकनेस फील होने लगती है। No petrol pump and no mechanism, यहाँ पे आपको कोई पेट्रोल पंप जो है देखने के लिए नहीं मिलेगा। अब क्या है जो चंगथांग है इसमें एक ट्राइब रहती है जिसको क्या कहते हैं आप, चंगप्पा ट्राइब कहते हैं। तो इस ट्राइब की काफ़ी सारी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको दी हुई हैं, तो याद रखिए जहाँ भी आपको किसी भी चीज़ के बारे में कोई ट्राइब हो गया, हाउसेज हो गए, आपको ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स जहाँ देखने के लिए मिलेंगी तो सोचिए कि वो इंपॉर्टेंट है, वो कंसिडर करिए उसको, क्योंकि आपको तीन या चार पेपर में दे दी जाएंगी, ये है, ये है, ये है, ये चंगप्पा ट्राइब के बारे में कौन सी इनके बारे में जो है तीन चीज़ें सही है, एक आपको गलत मिलेगी वहाँ पर, तो इंपॉर्टेंट है मतलब ये, ठीक है। The Changappa tribe has only five thousand people. देखिए क्या है, पाँच हज़ार मीटर की ऊंचाई पर रहते हैं और पाँच हज़ार ही लोग होते हैं इनकी ट्राइब में। There are always on the move with their goats and sheeps. ये लोग क्या करते हैं, अपनी भेड़ बकरियों के साथ में, अपनी आ, उसके साथ में क्या करते हैं, मूव करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर। Their goats are their only treasure. इनका जो एकमात्र खजाना क्या होता है, संपदा क्या है, इनकी भेड़ बकरियाँ। They get all that they need, milk हो गया, मीट हो गया, स्किन फॉर टेंट हो गया इनका, ठीक है, कोट्स के लिए जो वुल चाहिए इनको, स्वेटर्स के लिए वुल चाहिए, वो सारी चीज़ें इनको अपनी बकरियों से मिल जाती है। दूध हो गया, मीट हो गया, सब चीज़ें मतलब इनकी जो सारी चीज़ें हैं वो पूरी हो जाती है इनकी बकरियों से। नेक्स्ट आपका क्या है, it is a family, if a family has more animals it is considered rich and important. जिस भी फैमिली के पास में ज़्यादा जो आपके एनिमल्स रहेंगे, जो पशु रहेंगे, वो आपको क्या करेंगे, मोर इंपॉर्टेंट कंसिडर की जाएगी, ज़्यादा महत्वपूर्ण और ज़्यादा रिच कंसिडर की जाएगी। From these special goat they get wool for making the world famous pashmina wool. जो पश्मीना वुल होती है विश्व प्रसिद्ध आपकी, वो क्या है, इनको इन्हीं, इनकी बकरियों से मिलती है, ठीक है। The Changappa graze their goats at higher and colder places so that the goat have more and softer hair, या फिर फर कह सकते हैं आप इसको। ये लोग क्या, जो चंगप्पा ट्राइब है वो क्या करते हैं, अपनी बकरियों को कहाँ चराते हैं, रखते कहाँ पर है, एक बहुत ही ऊंची जगह पर रखते हैं, जैसा कि आपने देखा पाँच हज़ार की ऊंचाई पर रहते हैं ये लोग। उससे क्या होता है, इनकी जो गॉड्स होती हैं, जो उनके जो हेयर्स होते हैं, जो फर होते हैं, वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं ठंड की वजह से, ठीक है। Changpa carry everything that they that they own on their horses and yaks. अपनी जितनी भी सामान होती है इनकी कैसे कैरी करते हैं लोग, अपने होर्सेस पे और याक्स पे रखते हैं, घोड़ों पर और याक्स पर। It takes them only two and half hour to pack everything and move. इनको अपना जितना भी सामान होता है वो सारा सौदा मतलब पैक करने में इनको क्या लगता है, दो से ढाई घंटे लगते हैं और ये अपना वहाँ से मूव कर जाते हैं, ठीक है। The tent of Changpas are called rebo. अब एक इंपॉर्टेंट टर्म है, अगर आपको रेबो बोल दिया जाए क्या है, तो क्या है ये आपका एक तरह का टेंट है जो कि चंगप्पा प्रजाति जो है वो यूज़ करती है। In the language of Changpa, Changthang means a place where very few people live. अब जो चंगथांग जगह है उसका मतलब क्या है, उसका मतलब ही होता है चंगप्पा भाषा में अगर समझें तो उसका मतलब होता है जहाँ पे बहुत कम लोग रहते हैं उसको चंगथांग कहा जाता है। In in winter the temperature drop below zero degree. तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है, ज़ीरो डिग्री से नीचे यहाँ पे माइनस में टेम्परेचर चला जाता है। The wind blows seventy kilometre per hour, जो हवा चलती है वो सत्तर किलोमीटर पर आवर की गति से चलती है। अब हम देख लेते हैं पश्मीना शॉल के बारे में, जो कि आपका इम्पोर्टेंट है और आया हुआ क्वेश्चन है आपका पश्मीना। तो ये आप देख सकते हैं कुछ ऐसी दिखती है और ये बिलीव किया जाता है कि जो पश्मीना शॉल होती है ना वो क्या है, सिक्स स्वेटर्स के बराबर गर्म होती है। तो ये देखने वाली चीज़ है कि ये जो शॉल है एक आपकी, ये छः स्वेटर के बराबर गर्म रहेगी। आप छः स्वेटर जो पहनते हैं नॉर्मली उसके जितनी गर्म रहेगी। It is very thin yet very warm, मतलब गर्म है तो ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा मोटी रहेगी, बहुत पतली है और फिर भी गर्म है, ठीक है। The goats from which the soft pashmina wool is collected are found on very high altitude of five thousand metre. आपको पता है जैसे कि हमने पीछे देखा पाँच हज़ार मीटर के हाई ऑल्टीट्यूड पे इन गॉड्स को रखा जाता है, जिसकी वजह से ये इतना सॉफ्ट जो है आपको फर देती है, जिससे कि ये पश्मीना शॉल बनती है, ठीक है। In winter the temperature here drop zero degree, यानी माइनस फोर्टी तक टेम्परेचर चला जाता है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है आपका जो इनकी जो ये फर होती है ये झड़ते कब है आपके पश्मीना इनके गॉड्स के, वो समर में आपके जो है झड़ते हैं। जो इनके गॉड्स के जो फर होते हैं वो आपको समर में मिलेंगे, ठीक है, झड़ते हुए। This hair is so fine that six of these would be as thick as one hair of yours. जो ह्यूमन हेयर होता है वो कितना ज़्यादा पतला होता है, लेकिन उसके भी छः हेयर्स के बराबर इनका वो होता है आपका। छः हेयर्स अगर आप लेंगे इन गॉड्स का तो आपका ह्यूमन का एक हेयर बनेगा। तो सोच सकते हैं आप कितना ज़्यादा पतला होता है ये, ठीक है। और इतना पतला होने की वजह से क्या इनको मशीन से आप जो है वीव नहीं कर सकते, इनको आपको क्या करना पड़ता है, ये शॉल्स आपकी हैंड से बनाई जाती है, हैंड से बुनी जाती है, बनाई जाती है। और क्या है, 250 आवर्स लगते हैं आपको एक पश्मीना शॉल को बनाने में। तो क्या है, 6 स्वेटर्स के बराबर गर्म होती है और आपको 250 घंटे लगते हैं एक पश्मीना शॉल को बनाने में। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं लेखा क्या है आपका, जहाँ पर ये लोग जो ट्राइब्स होते हैं वो अपने एनिमल्स को रखते हैं उस प्लेस को क्या कहते हैं ये लोग, लेखा कहते हैं। Each family put a special mark on their own animal. जो फैमिलीज होती हैं एक स्पेशल मार्क रखती है अपने एनिमल्स के ऊपर, एक निशान बनाए रखती है जिससे पता चलता है कि ये जो है इनके एनिमल्स हैं। अब हाउसेज ऑफ श्रीनगर देख लेते हैं। हाउस बोट श्रीनगर में आपको क्या देखने के लिए मिलेगा, हाउस बोट देखने के लिए मिलेगी। Small house, small house built over a boat, यानी कि छोटे छोटे घर जो कि आपके नाव पर बने हुए रहेंगे। House boat can be as long as 80 feet and around 8 to 9 feet wide. जो हाउस बोट्स होती हैं आपकी वो क्या है आपकी 80 फीट आपको लंबी और 8-9 फीट आपकी चौड़ी रहेंगी। अब डोंगा एक और टर्म है, डोंगा क्या है, these boat can be seen in Dal Lake and Jhelum lake river जो है ये भी क्या है आपकी एक तरह की बोट है। डोंगा क्या है, बोट है एक तरह की जो आपको डल लेक में और झेलम रिवर में देखने के लिए मिलेगी। और inside the donga is just like a house with different rooms. किस तरीके से क्या है ये कि जो डोंगा है ये आपको अंदर से देखोगे तो बिल्कुल घर की तरह दिखेगा, रूम्स बने हुए रहते हैं इनके अंदर, लेकिन क्या है बोट पर होता है ये। एक है आपकी टर्म खत्म बंद। अब खत्म बंद क्या है, beautiful carving on wood can be seen on the ceiling of house boats. जो ब्यूटीफुल कार्विंग होती है क्या होती है यहाँ की इनकी बोट्स की छतों पर जो इनकी वुड की सीलिंग होती है उस पर एक लकड़ी की नक्काशी होती है जिसको कि क्या कहते हैं आप, खत्म बंद कहते हैं। बड़े बड़े घरों में मिलेगी या बोट्स की जो आपकी जो वुड रूफ सीलिंग होगी उसके ऊपर मिलेगी। ठीक है, which has a pattern that look like jigsaw puzzle, jigsaw puzzle. तो इसका जो ये पैटर्न है किसकी तरह दिखता है, जिग्सो पजल की तरह दिखता है। एक आपकी है शिकारा। अब शिकारा क्या है, ये भी क्या है आपकी स्पेशल टाइप की क्या है बोट है जो कि आपकी कहाँ मिलेगी, झेलम रिवर में और डल लेक में, श्रीनगर में मिलेगी आपको ये। तो आप अगर डोंगा कह लीजिए, शिकारा कह लीजिए, हाउस बोट कह लीजिए, ये सारे एक स्पेशल टाइप के घर हैं जो आपको श्रीनगर में मिलेंगे। बेसिकली क्या है, बोट पर बने हुए घर होते हैं, ये अलग अलग नाम है इनके। हाउसेस क्या देखिए, अब श्रीनगर में हाउसेस की अगर मैं बात करूँ तो हमने पीछे देखा ये आपकी हाउस बोट्स हैं जो कि 80 आपकी फीट आपकी लंबी और नौ आठ नौ फीट आपकी चौड़ी रहेंगी। ये क्या है आपका डोंगा, जिस जैसा कि हमने पहले देखा डल लेक में और झेलम रिवर में आपको देखने के लिए मिलेगा। ये हाउस इस तरीके से बोट पर बनाया हुआ होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है आपका, ये है आपका जो ख़त्म बंद होता है। ये देखिए लकड़ी की इस तरीके से नक्काशी की हुई है जो कि घर की जो आपकी सीलिंग होगी उस पर मिलेगा या बोट की जो छत बनी होती है उस पर होगा ये आपका। ठीक है, जिग्सो पजल की तरह ये दिखता है। ये आपका जम्मू और कश्मीर का घर है जो कि किससे बना हुआ होता है आपका, स्टोन से बना हुआ होता है और इस पर मिट्टी से पुताई की हुई होती है। और इनकी जो रूफ होती है क्या होती है, स्लोपिंग रूफ होती है, इस तरीके की रूफ है देखिए आप इनकी।
ठीक है, यानी कि जो लद्दाख के घरों की रूफ है वो आपको समतल मिलेगी और जो कश्मीर के घरों की रूफ है वो आपको स्लोपिंग मिलेगी। इसी तरीके से कंफ्यूज करते हैं पेपर में, आपको तीन चीज़ें लद्दाख के घरों की दे देंगे और एक आपको ये दे देंगे कि स्लोपिंग रूफ होती है, तो आप वहीं कंफ्यूज हो जाओगे कि कौन सा ऑप्शन इसमें से निकालना है आपको। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है आपका, ये है इसके अंदर क्या है, एक डाब करके है आपका टर्म। ये देखिए डाब करके क्या होती है, स्पेशल टाइप की आपकी विंडोज़ होती है। देखिए इस तरीके से बनी हुई होती है इन घरों में, जो अगर आप देखेंगे तो ये विंडोज़ होती है। तो अगर डाब आपसे कोई टर्म पूछी जाए तो वो किसके बारे में है, विंडो के बारे में, वुडन पैटर्न होता है ये आपका। और ये यहाँ पे क्या है, the old houses are made of stone, bricks and wood, the door and the window have beautiful arches. यहाँ पे क्या है, ये जो इस तरीके की आर्ट होती है विंडो की, इसको क्या कहते हैं, मेहराब कहते हैं। तो मेहराब कह लीजिए, डाब कह लीजिए, ये टर्म्स आपको जहाँ भी देखने के लिए मिले तो विंडो के बारे में बात हो रही है श्रीनगर और इनके कश्मीर के घरों की। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, which of the following are the neighbouring state of Jammu and Kashmir. ये हैं आपके बोनस क्वेश्चंस जो कि आपके क्या है प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और आपके इन चैप्टर्स से पूछे गए हैं। तो आपके नेबरिंग स्टेट पूछे हैं आपके किसके, जम्मू एंड कश्मीर के। तो क्या रहेगा आपका, उत्तराखंड राजस्थान होगा, या फिर हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड होगा, हिमाचल प्रदेश पंजाब होगा, या हिमाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश होगा। तो आप मैप देखेंगे तो आपका आंसर क्या रहेगा, हिमाचल प्रदेश और पंजाब आपका आंसर रहेगा। क्योंकि अगर आप मैप में देखते हैं इस तरीके से, तो अगर यहाँ जम्मू एंड कश्मीर है तो यहाँ आपको क्या मिलेगा, हिमाचल प्रदेश, और यहाँ आपका इधर साइड में ये आपका पंजाब रहेगा। ये हिमाचल प्रदेश का नेबरिंग अगर आप, आप देखेंगे तो उत्तराखंड रहेगा, और यहाँ पर आपका, यहाँ आप नीचे आएंगे तो यहाँ चंडीगढ़, यहाँ पे हरियाणा। तो ये आपका क्या है, जम्मू एंड कश्मीर का क्या रहेगा, हिमाचल प्रदेश और पंजाब रहेगा। तो आप मैप ज़रूर देख करके जाएं जब एग्जाम में जाएं, क्योंकि पूछा जाता है ज़रूर, एक दो, कई बार दो क्वेश्चंस बन जाते हैं आपके मैप से। ठीक है, नेक्स्ट क्या है आपका, कोल्ड डेजर्ट किसको कहते हैं। कोल्ड डेजर्ट किसको कहते हैं आपका, दार्जिलिंग, जैसलमेर, लद्दाख या फिर आपका मेघालय। तो हमने अभी भी पढ़ा कोल्ड डेजर्ट होता है आपका लद्दाख। ठीक है, नेक्स्ट है consider the following characteristics of houses. देखिए कुछ हाउसेज की कैरेक्टरिस्टिक्स दी गई है आपको, और इसमें से पूछा गया है कि कौन सी जो है आपकी लेह लद्दाख के हाउस की कैरेक्टरिस्टिक्स है। ठीक है, ग्राउंड फ्लोर विदाउट विंडो एक आपकी ये विशेषता है। Slanting wooden roof made of tree trunk, thick wall made of stone, mud and lime, और वुडन फ्लोर आपका। तो क्या है, विंडोज़ आपकी जो है नहीं होती लेह लद्दाख के घरों में ग्राउंड फ्लोर पे। उसके बाद मड, लाइम और स्टोन से घर बनते हैं वहाँ पर, बिल्कुल ठीक है। वुडन फ्लोर होते हैं, ये भी ठीक है। यहाँ पे क्या है, मेड ऑफ ट्री ट्रंक, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है कि जो घर बने होते हैं वो पेड़ के तने से बनते हैं, लेकिन देखने वाली बात यह है कि स्लैंटिंग रूफ जो होती है हमारी लेह लद्दाख के घरों की बिल्कुल नहीं होती है। वहाँ पर क्या होती है, समतल आपको रूफ मिलेगी जिसमें कि वो लोग अपने वेजिटेबल्स वगैरह सुखाते हैं। तो ये आपका आंसर जो है वो नहीं होगा, आपका आंसर होगा ए, सी और डी जहाँ भी होगा वो आपका ऑप्शन जो है आपका सही रहेगा। तो ए, सी, डी आपका कहाँ पर है, ये आपका option number second A C D हमारा आंसर रहेगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का डिस्कशन और आई होप कि आपको पसंद आया होगा, आपके लिए यूज़फुल होगा। तो अगर आपको पसंद आया हो वीडियो तो आप इसे ज़रूर लाइक करें। अगर कोई क्वेरी है आपकी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इसको ज़रूर शेयर करें। Thank you, keep learning, keep supporting.